Welcome to YouTube channel GK GS with Manish sir. आज 15 जुलाई 2024 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स होंगी और स्टैटिक जीके बनेंगी वो सभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने बिम्स्टेक विदेश मंत्री की बैठक की मेजबानी की है? तो अपने प्यारे देश भारत ने दोस्तों बिम्स्टेक विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी की है। दोस्तों भारत के विदेश मंत्री कौन है? एस जयशंकर दोस्तों। तो बिम्स्टेक विदेश मंत्री की बैठक की मेजबानी किस देश ने की? भारत ने की। अब देखो दोस्तों, इसमें श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड, नेपाल, भूटान के विदेश मंत्री शामिल हुए या उसने अपने प्रतिनिधियों को भेजा। तो देखो दोस्तों, थाईलैंड के विदेश मंत्री कौन है? मरीम सांगिया पोगास। भूटान के विदेश मंत्री कौन है? डी एन धनुएल। बांग्लादेश के विदेश मंत्री कौन है? हसन महमूद। म्यांमार के विदेश मंत्री कौन है? थान सर्वे हैं म्यांमार के विदेश मंत्री दोस्तों। तो ये सभी बिम्स्टेक में दोस्तों शामिल हुए और कुछ देश ऐसे हैं जिन्होंने अपने प्रतिनिधि को भेजा। देखो शामिल नहीं हुए कौन कौन से विदेश मंत्री? तो नेपाल के विदेश मंत्री हैं नारायण काजी श्रेष्ठ। श्रीलंका के विदेश मंत्री कौन है? अली साबिर। ये दोनों आ नहीं पाए। देखो यह बिम्स्टेक जो है क्या है? तो बंगाल की खाड़ी से सटे हुए देशों का एक क्षेत्रीय संगठन है। बिम्स्टेक की स्थापना कब हुई? 6 जून उन्नीस सौ संतानवे को बिम्स्टेक की स्थापना हुई। और बिम्स्टेक का मुख्यालय कहाँ है? तो ढाका में है बिम्स्टेक का मुख्यालय मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, ढाका में ही है बंगबंधु नेशनल स्टेडियम। अगला प्रश्न है, विश्व पेपर बैग दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व पेपर बैग दिवस मनाया गया है 12 जुलाई को। कब मनाया गया विश्व पेपर बैग दिवस? 12 जुलाई को मनाया गया। अब देखो, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस 1 जुलाई, चार्टर्ड अकाउंटेंट डे 1 जुलाई, राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस 1 जुलाई, राष्ट्रीय सहकारिता दिवस 1 जुलाई, विश्व खेल पत्रकार दिवस 2 जुलाई, वर्ल्ड यूएफओ डे 2 जुलाई को मनाया गया वर्ल्ड यूएफओ डे दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्ति दिवस 3 जुलाई, अमेरिकी स्वतंत्रता दिवस 4 जुलाई, अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस 6 जुलाई, विश्व जूनोसिस दिवस 6 जुलाई को मनाया गया, वैश्विक क्षमा दिवस 7 जुलाई और विश्व चॉकलेट दिवस कब मनाया गया है? तो 7 जुलाई को मनाया गया है विश्व चॉकलेट दिवस। राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस 10 जुलाई, विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई और मलाला दिवस कब मनाया गया है? तो 12 जुलाई को मनाया गया है मलाला दिवस दोस्तों। दोस्तों अगला प्रश्न है, शंघाई सहयोग संगठन एससीओ का दसवां सदस्य देश कौन बना है? तो बेलारूस बना है दोस्तों संघाई सहयोग संगठन एससीओ का दसवां सदस्य देश। तो बेलारूस की कैपिटल क्या है ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में। देखो संघाई एससीओ का फुल फॉर्म है संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर चाइना के बीजिंग में है। और एससीओ की स्थापना हुई 15 जून 2001 को। एससीओ के सेक्रेटरी जनरल कौन है? तो झांग मिंग है। दोस्तों एससीओ में कौन कौन से देश शामिल हैं? तो भारत, ईरान, कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, पाकिस्तान, रूस, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान और बेलारूस, ये सभी देश दोस्तों एससीओ के मेंबर देश हैं। तो एससीओ में कुल कितने मेंबर हैं? 10 मेंबर हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने वर्ष 2024 में सेना और अर्धसैनिक बलों की कितने वीरों को कीर्ति चक्र दिया है? तो 10 दोस्तों, कीर्ति चक्र कितने सेनाओं को दिया गया है? तो 10 सेनाओं को, 10 सैनिक और अर्धसैनिक बलों को कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया है दोस्तों। अब देखो, तो कीर्ति चक्र दोस्तों 7 व्यक्ति को मरणोपरांत मिला, जिसमें इंस्पेक्टर जीडी, जीडी दिलीप कुमार दास थे, head constable Rajkumar Yadav, constable Bablu Rabha, constable Shambhu Rai, सिपाही पवन कुमार, कैप्टन अंशुमन सिंह, हवलदार अब्दुल मजीद। दोस्तों इन सातों व्यक्ति को मरणोपरांत दिया गया कीर्ति चक्र। मेरे दोस्तों कीर्ति चक्र 10 व्यक्ति को दिया गया, जिसमें 7 व्यक्ति को दिया गया है मरणोपरांत। तो फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूं, inspector Dilip Kumar, Dilip Kumar Das, head constable GD Rajkumar Yadav, constable Bablu Rabha, constable Shambhu Rai, सिपाही पवन कुमार दोस्तों, कैप्टन अंशुमन सिंह, मेरे प्यारे लाल एवं लालियो हवलदार अब्दुल मजीद, ये 7 व्यक्ति को दिया गया मरणोपरांत कीर्ति चक्र दोस्तों। और 3 व्यक्ति को दिया गया गैर मरणोपरांत, मेजर दिग्विजय सिंह रावत, मेजर दीपेंद्र विक्रम वसेंत, सूबेदार पवन कुमार यादव, ये 3 व्यक्ति को दोस्तों गैर मरणोपरांत दिया गया कीर्ति चक्र दोस्तों। तो कीर्ति चक्र कितने व्यक्ति को दिया गया? 10 व्यक्ति को दिया गया दोस्तों कीर्ति चक्र। देखो दोस्तों, युद्धकालीन सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? युद्ध के समय दिया जाने वाला परमवीर चक्र, महावीर चक्र और वीर चक्र। शांति काल सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र। परमवीर चक्र जो है ये भारत का सर्वोच्च सैन्य अवार्ड है दोस्तों। महावीर चक्र यह सम्मान असाधारण वीरता या शूरता के लिए दिया जाता है और वीर चक्र यह सम्मान असाधारण वीरता के लिए मिलता है वीर चक्र। शौर्य चक्र दिया गया दोस्तों 26 वीरों को। शौर्य चक्र कितने वीरों को दिया गया? 26 वीरों को। और कीर्ति चक्र कितने वीरों को दिया गया आप बता दो कमेंट बॉक्स में। शौर्य चक्र में दोस्तों 7 व्यक्ति को मरणोपरांत दिया गया शौर्य चक्र, 7 वीरों को मरणोपरांत दिया गया दोस्तों शौर्य चक्र। कुल कितने वीरों को दिया गया शौर्य चक्र? 26 वीरों को। कुल कितने वीरों को दिया गया कीर्ति चक्र दोस्तों? तो दस वीरों को दिया गया कीर्ति चक्र मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने रूस से आने वाले शरणार्थियों पर रोक लगाने के लिए कानून पारित किया है? हाल ही में किस देश ने रूस से आने वाले शरणार्थियों पर रोक लगाने के लिए कानून पारित किया है? तो फिनलैंड ने दोस्तों, किसने? फिनलैंड ने। अब फिनलैंड की राजधानी क्या है? हेलसिंकी। फिनलैंड के पीएम कौन है? पेटेरी ओपरे। फिनलैंड के प्रेसिडेंट कौन है? अलेक्जेंडर स्टब। कौन है दोस्तों? फिनलैंड के प्रेसिडेंट कौन है? अलेक्जेंडर स्टब है फिनलैंड के प्रेसिडेंट। और फिनलैंड की करेंसी क्या है? तो यूरो है फिनलैंड की करेंसी दोस्तों। तो फिनलैंड के पीएम कौन है? पेटेरी ओपरे। प्रेसिडेंट कौन है? अलेक्जेंडर स्टब। और राजधानी क्या है? हेलसिंकी। अब दोस्तों रूस से आने वाले शरणार्थियों पर रोक लगाने के लिए कानून पारित किया है। तो रूस, रूस की राजधानी क्या है? मास्को। रूस की करेंसी क्या है? Russian rouble. रूस के प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर पुतिन है रूस के प्रेसिडेंट दोस्तों। और रूस के प्राइम मिनिस्टर कौन है? मिखाइल मिशुस्तीन है रूस के प्राइम मिनिस्टर दोस्तों। दोस्तों देखो, कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने वाला दुनिया का पहला देश रूस है। अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम व्यक्ति का नाम है मेजर यूरी गॉगरिन। अंतरिक्ष में तैरने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? एलेक्सी लेनेवो। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला कौन है? वेलेंटीना तेरेस्कोवा। रूस के राष्ट्रपति कहाँ रहते हैं? क्रेमलिन में। रूस का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? तो डबल हेडेड ईगल है रूस का राष्ट्रीय चिन्ह। और क्षेत्रफल की दृष्टि से दुनिया का सबसे बड़ा देश जो है ये कौन है? तो रूस है मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। सबसे लंबा नदी मुहाना है ओब नदी का मुहाना दुनिया का, जो रूस में है। सबसे बड़ी झील जो है वो कैस्पियन सागर झील है और कैस्पियन सागर झील रूस में है, कजाकिस्तान में है, तुर्कमेनिस्तान में, अजरबैजान में और ईरान में फैला हुआ है। ओनेगा झील कहाँ है दोस्तों? तो रूस में है ओनेगा झील, याद रखना मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। अगला प्रश्न है, संस्कृत मंत्रालय द्वारा शुरू की गई परियोजना परी का उद्देश्य क्या है? संस्कृत मंत्रालय दोस्तों, केंद्रीय संस्कृत मंत्री कौन है ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में। तो संस्कृत मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई परियोजना जो है ये परी है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है दिल्ली के सौंदर्य और संस्कृति स्वरूप को बढ़ावा देना। दिल्ली के सौंदर्य और संस्कृति स्वरूप को बढ़ावा देना, ये दोस्तों इस पहल का उद्देश्य है, परी पहल का। अब दोस्तों दिल्ली, तो देखो दिल्ली में दोस्तों केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का हेडक्वार्टर है जिसका स्थापना हुआ था 1939 में। राष्ट्रीय कैडेट कोर अर्थात एनसीसी की स्थापना हुई थी 1948 में। भारत तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी की स्थापना हुई थी 1962 में। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ की स्थापना हुई 1965 में। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी की स्थापना हुई 1984 में। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ की स्थापना हुई 1969 में, और ये सभी का हेडक्वार्टर जो है वो नई दिल्ली में है। डीआरडीओ और पंजाब नेशनल बैंक का हेडक्वार्टर भी नई दिल्ली में ही है। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई? तो 1 जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को। और आप बताओ पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना कब हुई? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अगला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने चिकित्सा उपकरणों पर वैश्विक खुली पहुंच प्रदान करने के लिए कौन से मंच की शुरुआत की है? तो मेडिबिस की शुरुआत की है। दोस्तों वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने चिकित्सा उपकरणों पर वैश्विक खुली पहुंच प्रदान करने के लिए कौन से मंच की शुरुआत की है? तो मेडिबिस मंच की शुरुआत की है, मेडिबिस पहल की शुरुआत की है डब्ल्यू एच ओ ने दोस्तों। अब डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, अर्थात विश्व स्वास्थ्य संगठन, जिसका हेडक्वार्टर जनेवा स्विट्जरलैंड में है। स्विट्जरलैंड का एक शहर है जनेवा, वहीं पर डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई 7 अप्रैल 1948 को। और डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल कौन है? टेड्रोस अधानम गेब्रेयसस जो हैं ये डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल हैं दोस्तों। दोस्तों अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस देश का हाइपरबोला एक प्रक्षेपण के तुरंत बाद दोस्तों असफल हो गया? यहां पर असफल कर लेना दोस्तों। किस देश का दोस्तों रॉकेट था जिसका नाम था हाइपरबोला एक, जो प्रक्षेपण के तुरंत बाद असफल हो गया? तो चीन का दोस्तों था। चीन का मिशन, अंतरिक्ष मिशन दोस्तों था हाइपरबोला एक, जो प्रक्षेपण के तुरंत बाद असफल हो गया दोस्तों, तो चीन। अब देखो चीन का था दोस्तों, तो चीन की राजधानी क्या है? बीजिंग। चीन की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। चीन के राष्ट्रपति कौन है? शी जिनपिंग। और चीन की सीमा सर्वाधिक देशों से लगती है। चीन की सीमा कितने देशों से लगती है ये बताओ आप कमेंट बॉक्स में। और चीन की सीमा दोस्तों भारत के कितने राज्य से लगती है? चीन की सीमा भारत के कौन कौन से राज्य से लगती है ये भी आप बताओ कमेंट बॉक्स में दोस्तों। दोस्तों अब देखो ये जो हाइपरबोला एक रॉकेट था दोस्तों, ये प्रक्षेपण के तुरंत बाद असफल, यह टाइपिंग तो सही कर लेना, असफल दोस्तों, असफल हो गया है। तो देखो इस कारण से क्या हुआ, तो चीन, देखो रॉकेट चीन के गोबी रेगिस्तान स्थित जियोकाउन उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र से प्रक्षेपित किया गया था और ये जब असफल हुआ तो चीन के 3 मौसमी उपग्रह भी नष्ट हो गए इस कारण से। तो दोस्तों अगला प्रश्न हमारा है, किसे हाल ही में आर्मी हॉस्पिटल के कमांडेंट के रूप में नियुक्त किया गया है? किसे आर्मी हॉस्पिटल के कमांडेंट के रूप में नियुक्त किया गया है? तो शंकर नारायण को नियुक्त किया गया है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा दोस्तों। अब देखो दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है? 8 अक्टूबर को। इंडियन आर्मी डे कब मनाया जाता है? 15 जनवरी को। और इंडियन नेवी डे कब मनाया जाता है? 4 दिसंबर को। Chief of the air staff कौन है? विवेक राम चौधरी हैं। Chief of the defence staff कौन है? सीडीएस कौन है? General Anil Chauhan. Chief of the army staff कौन है? उपेंद्र द्विवेदी। और chief of the naval staff कौन है? तो दिनेश कुमार त्रिपाठी हैं chief of the naval staff मेरे प्यारे लाल एवं लालियो।
अगला प्रश्न हमारा है, रूस के राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रदान किए गए पुरस्कार का नाम क्या है? रूस का सर्वोच्च सम्मान दोस्तों अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया है, तो उस पुरस्कार का नाम क्या है? The Order of Saint Andrew the Apostle. ये रूस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जो अभी भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया गया है। मेरे लाल एवं लालियों दोस्तों देखो, अब रिवीजन कर लेते हैं। देखो, बागवानी में प्रतिष्ठित कृषि नेतृत्व पुरस्कार 2024 किसे दिया गया? नागालैंड को दिया गया। विराट रामायण मंदिर के दूसरे चरण का काम शुरू हुआ है, यह किस राज्य में स्थित है? बिहार में दोस्तों। हाल ही में किस देश के क्रिकेट खिलाड़ी जेम्स एंडरसन ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो इंग्लैंड के खिलाड़ी है जेम्स एंडरसन दोस्तों। दोस्तों हाल ही में किस राज्य में मैंगो फेस्टिवल 2024 की शुरुआत हुई है? तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ में शुरू हुआ है। हाल ही में लाहौर उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी है? तो आलिया नीलम बनी है। हाल ही में किस राज्य ने आईटी सक्षम युवा योजना की शुरुआत की है? तो हरियाणा ने आईटी सक्षम युवा योजना की शुरुआत की है। पूर्वी भारत का पहला दिव्यांग विश्वविद्यालय किस राज्य में खुलेगा? झारखंड में खुलेगा। संविधान हत्या दिवस हर साल कब मनाया जाएगा? तो 25 जून को मनाया जाएगा। मलाला दिवस कब मनाया गया है? तो 12 मार्च को मनाया गया मलाला दिवस दोस्तों। प्रवासियों के लिए सबसे किफायती देशों की सूची में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो वियतनाम है प्रथम स्थान पर मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। तो ये था हमारा महत्वपूर्ण करंट अफेयर दोस्तों आज का, और मैंने कल का भी करंट अफेयर आपको वन लाइनर में रिवीजन करवाया। तो दोस्तों कल मैंने आपसे तीन प्रश्न किया था। वो तीन प्रश्न था कि किस देश के एटना और स्ट्रोम्बोली ज्वालामुखी फटने से कैटेनिया हवाई अड्डा को अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया है? तो इटली का दोस्तों यह हवाई अड्डा है कैटेनिया हवाई अड्डा। अभ्यास पिच ब्लैक का आयोजन किस देश में हो रहा है? ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है। उदार शक्ति सैन्य अभ्यास 2024 का आयोजन भारत और किस देश के बीच होता है? तो भारत और मलेशिया के बीच होता है। और मलेशिया की राजधानी क्या है? कुआलालंपुर दोस्तों। दोस्तों आज का आपका तीन प्रश्न जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। पूर्वी भारत का पहला विश्वविद्यालय दिव्यांग विश्वविद्यालय, पूर्वी भारत का पहला दिव्यांग विश्वविद्यालय किस राज्य में खुलेगा? संविधान हत्या दिवस हर साल कब मनाया जाएगा? और किस राज्य में मैंगो फेस्टिवल 2024 की शुरुआत हुई है? तो इस तीनों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको दोस्तों। ये था हमारा आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। इसका PDF आपको Telegram पे मिलेगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thank you so much मेरे प्यारे दोस्तों।